दिपिका पादुकोन का छपाक का ट्रेलर आ गया है और इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे इस ट्रेलर का तलवार और राजी जैसी फिल्म में बना चुकी मेगना गुलजार इस बार आपके सामने छपाक लेकर हाजिर है इस फिल्म का इंतिजार काफी वक्त से किया जा रहा था और अब ट्रेलर देखने के बाद वाकई ये कहा जा सकता है कि फिल्म जबरदस्थ हो सकती है और फिल्म में लेड डोल निभा रही है दिपिका पादुकोन जो की ऐसे डटेक विक्टिम का रोल करेंगी दिपिका के अलावा आपको इस फिल्म में विक्रांत मैसी भी नज़र आएंगे जो की आलोग दिक्षित के रोल में है और जो की एक सोशल एक्टिविस्ट है लेकिन ये फिल्म किन वजों से चर्चा में रही है और इस फिल्म में आपको क्या आखाज देखने को मिलने वाला है ये जान दीजे सबसे पहले इस फिल्म के डायलोग्स ऐसे बिकता ही क्यों है? अगर ऐसे बिकता नहीं तो फिकता भी नहीं ये डायलोग आपको एक मिनिट के लिए सुन्न कर देता है इस एक लाइन में ना सिर्फ दर्ध है बलकि इस सिस्टम की धजिया उड़ा देता है कि आखिर एसिड अटेक के बाद रोना बकवास है कि अगर इतना दुख है तो इन दुखानों में एसिट के लिए जगे ही क्यों है दूसरा दिपिका की एक्टिंग और उनका लुक पिछले कई सालों से दिपिका अपनी हर फिल्म में खुद की एक्टिंग को प्रूफ कर चुकी है और इस फिल्म से भी उम्मीदे की जा रही है कि दूसरा दर्द को दिखा पाएंगी बल्कि उस घुसे को भी रख सकेंगी जोकी हम सब इस ट्रेलर को देखकर महसूस कर पा रही है दिपिका का गैट अप इस फिल्म में बिल्कुल रियल लग रहा है और मेकप की दाद देनी पड़ेगी, वाकई कुछ जगे देखकर ये फहचानना मुश्किल हो जाता है कि ये दिपिका है या कोई और बलकि कई जगे दिपिका आपको दिपिका नहीं बलकि हुबहु लक्ष्मी अगरवाल ही दिखेंगी इसके अलावा ट्रेलर में आपको कई जगे उनके एक्स्प्रेशिन्स और स्तितियों से बदलती बॉडी लेंग्वेज भी दंग कर देने वाली दिखेगी तीसरा, फिल्म के दमदार सीन्स केलर में एक जगे एक रोता हुआ बच्चा दिपिका का चेहरा देख लेता है और दर से चिल्ला जाता है ये कुछ ऐसे पावरफुल सीन्स होते हैं जिनमें डायलोग की ज़रूरत नहीं होती और बहुत स्ट्रॉंगली अपनी बात एक्स्प्रेस कर जाते हैं फिल्म की शूटिंग 25 मार्च 2019 को शुरू हुई थी और फिल्म लगातार अपने मुद्दे को लेकर चर्चाओं में रही है आने वाली 10 जन्वरी 2020 को ये फिल्म रिलीज हो रही है आपको ये ट्रेलर कैसा लगा हमें कमेंट पॉक्स में जरूर बताईएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक, शेर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा शुक्रिया